देवघाट पहुचे कोट नाला भाजपस से टिकेट को लेकर कोठी ताल से आलदे अलमोडा जिले के विकास खंट से आलदे के देघाट पहुचे भाजपा नेता गिरीश कोट नाला देगाट में पार्टी कारेकरताओं ने किया स्वागत और देगाट बाज़ार में सभी व्यापारियों से किये मुलाकात वही पार्टी कारेकरताओं स्वेवी बैठक की वहीं उन्होंने 2022 विदानसवा चुनाव को लेकर भाजपस से टिकेट लिग कर चुनाव लडने की बात कहीं नव भारत समाचार स्याल देल मोडा से हरीश मन्राल की रिपोर्ट एक अभिहान चलाया है मर्चुला से नाक्चुला और भीता कोट से गुज्रु कोट तो बतलब पूरे शल्ट में मैं जाओंगा हर काओं तक मेरा जाने का कारकरम है और इसी कारकरम में आज में देघाड तक आया लेकिन मुझे यहां पर एक सूचना मिली मतलब उस पर मुझे कारकरता जो उस लोग को करना चाह रहे हैं और पता चला कि उसमें व्याओधान क्या आ जा रहा है हमारे यहां के जो सम्वानित मंडलक से उनके फेट्बूक के माध्यम से भी भरम फहला जा रहा जानता मैं कि यह कोई कारकरम नहीं है बहुत ही मतलब क्या कह सकता हम ऐसा का स संदेश देख जी दे रहे हैं जो किसी भी तरह ना ता पाटी के हित में ना उन लोगों के जिन्हों ने आजादी के लिए अपने प्राणों की निशार कर दिया अगामी चुलाओ को लेकर मैंने पुरे लगवाध पूरा विधान सभा का लगवा के सतर परसेंट इस्ता बर लेकिन मैं पिछले बार भी दावेधार था तब भी मैंने काम कर रहा था लेकिन मेरी इस्तिती देखिये आज मैं ये बाद़ के चल लाहा हूं इसका भी देखिये कि मेरे सांच जो दुर्विवार हुआ उसका पार्टी को संग्यान लेना चाहिए और दूसरी बात यह कि प पार्टी के सांथ तो पार्टी का जो भी गिरने होगा मैं पार्टी के सांथ हूँ